Swaraj India का ये जो emaanpatra है, ये राज्य में पूर्ण रोजगार का एक haryana का अपना मॉडल पेश करता है। 20 लाख लोगों को कैसे रोजगार दिया जाए, इसके लिए 6 मिशन बताता है। जो पहले 5 मिशन है, शिक्षा का, स्वास्थ्य का, जन जंगल का, किसान का, नागरिक सुविधाओं का, इन सब में मिला के कोई 8 लाख नौकरियां आ जाती हैं, रोजगार हो जाते हैं। फिर भी कोई 12 लाख लोगों को रोजगार देने की चुनौती बची रहती है। उसके लिए छठवां मिशन, मिशन हर हाथ को काम। इसमें क्या किया जाएगा? नंबर 1, कोई सरकारी नौकरी खाली नहीं रहेगी, वैकेंसी नहीं रहेगी, सबको भरा जाएगा पारदर्शी तरीके से। दूसरा, कोई प्राइवेट कंपनी haryana के नागरिक को नौकरी देगी तो पहले 2 साल तक सरकार 3000 रुपया महीना कम से कम उसका हिस्सा अपनी तरफ से डालेगी। तीसरा, राज्य में कोई निवेश करे, इन्वेस्टमेंट करे, उससे ये नहीं पूछना कितने करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, उससे पूछना है कितनी नौकरियां लेके आ रहे हो haryana वालों के लिए। जितनी नौकरियां उसके हिसाब से टैक्स में छूट। चौथा, जो एमएसएमई हैं, तमाम उद्योग हैं, फैक्ट्रियां हैं, इन सब को तरह-तरह की छूट टैक्स में, ताकि बेहतर रोजगार दे सकें। जो सेल्फ रोजगार दे रहे हैं, खुद अपना काम कर रहे हैं, उनको लोन मिले, उनको हर तरह से सहायता मिले, ताकि वो खुद तो अपना रोजगार दें ही, एक आदमी को और भी अपने साथ रोजगार दे सके। और जो बच गए उनके लिए मनरेगा अभी सिर्फ साल में 33 दिन होती हैं, कम से कम 75 दिन तो कर सकते हैं हर जॉब कार्ड पे हम। और शहरी क्षेत्रों के लिए मनरेगा जैसी एक स्कीम, शहरी रोजगार गारंटी योजना, शहर के हर बेरोजगार को जिसको और किसी तरह से रोजगार न मिला हो, उसे साल में 100 दिन का काम गारंटी से और हर दिन का 500 रुपया खर्चा होगा। लेकिन सरकार तो इसी काम के लिए है ना, अगर इन चीज़ों पे खर्चा नहीं करेगी तो करती क्या है सरकार? इसके माध्यम से haryana के हर बेरोजगार को किसी ना किसी तरह का रोजगार होगा, खुशहाली की बुनियाद बनेगी। बात जची आपको? ना जचे तो कोई बात नहीं, आप वोट मत डालना, लेकिन अगर जची हो तो सिर्फ वोट डालना मत अपना, वोट डलवाना भी।